Hello friends, welcome to my channel. तो आज एक नई डिज़ाइन की toran patti लेके आई हूँ। बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो को शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले हम चैन बनाना स्टार्ट करेंगे। तो हमने एक चैन बनाया, दो, तीन, चार, तो यहाँ पे चार चैन बना लेना है और दो राउंड ऐसे क्रोशिया में लेना है। फिर नीचे वाले फंदे से मैं धागे को निकालना है ऐसे और दो दो फंदे में साथ में बंद करने हैं। तो ये हमारा ट्रिपल क्रोशिया है। तो हमने इसे बंद कर लिया, यानी बीच में हमारा फंदा जैसे बन गया और धागे को हमें खींचना है और एक राउंड ऐसे क्रोशिया में और फिर उसी वाले फंदे में से हमें धागे को निकालना है, इसे क्रोशिया में लेना है। तो यहाँ पे हम पांच बार लेंगे क्रोशिया में। तो यहाँ पे हमने पांच राउंड लिया क्रोशिया में। इसके बाद हम इसको बंद कर देंगे, पफ बनाएंगे। तो हमने इसे पफ बना लिया। इसके आगे हम चैन करेंगे। तो हमने एक, दो, तीन, तो यहाँ पे तीन चैन लेने के बाद ऐसे दो राउंड क्रोशिया में लेंगे और फिर नीचे वाले फंदे से जहाँ से हमने पफ को बंद किया था उसी वाले फंदे में से हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। दो दो फंदे में बंद करना है, ट्रिपल क्रोशिया बनाना है इस तरीके से। फिर धागे को हम खींचेंगे ऐसे एक राउंड, फिर उसी वाले उसके अंदर से मैं धागे को ऐसे क्रोशिया में लेना है। तो पांच बार हम इसे लेंगे। इसके बाद हम इसको बंद कर देंगे। तो हमें यहाँ पे पफ बनाना है। तो हमने ये दो बना लिया। अब ऊपर की साइड हम तीन चैन रखेंगे और यहाँ पे हमें ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। तो इसी तरीके से हमें बना लेना है आगे। यहाँ आगे हम पफ बनाएंगे।
तो हमने यहाँ पे बना लिया है। इसकी लंबाई आप अपने अनुसार रखें, जितना बड़ा आप बनाना चाहती हैं। तो यहाँ पे इसके आगे हम बताएंगे अब। तो यहाँ पे धागे को हमें बड़ा रखना है और इसके अंदर से हमें धागे को निकालना है। तो हमने एक बार निकाला, दो, तीन, चार, ये पाँच। तो हमें पांच बार क्रोशिया में लेना है, इसको बंद कर देना है। इसके आगे हम चैन बनाएंगे। तो एक चैन हमने बनाया, दो, तीन, चार, पाँच। तो ऊपर की साइड में पांच चैन लेना है। इसके बाद हम एक राउंड ऐसे क्रोशिया में लेंगे और फिर हम उसी वाले फंदे में से जहाँ से हमने पफ बनाया था उसी में से हम धागे को इसे खींचेंगे और पांच राउंड यहाँ क्रोशिया में लेंगे पफ बनाने के लिए। इसके बाद इसको हम बंद कर देंगे एक साथ। इस तरीके से बनाना है इसे। अब आगे हम यहाँ जो ये दूसरा फंदा है दिख रहा है इसी में से हम बनाएंगे। तो एक राउंड इसे क्रोशिया में लेते हुए फिर हम उसी वाले फंदे में से धागे को निकालेंगे। तो यहाँ पे फिर हमें पांच राउंड क्रोशिया में से लेना है पफ बनाने के लिए। इसको हम बंद कर देंगे इसे एक साथ। इसके आगे हम चैन बनाएंगे। तो यहाँ पे पांच चैन रखेंगे। तो यहाँ पे हमने पांच चैन बना लिया। फिर उसी में हमें पफ बनाना है। तो ऐसे पांच राउंड हम क्रोशिया में लेंगे। बनाना बहुत ही आसान है। ये फ्लावर toran patti हमने बनाई है। आप वीडियो को पूरा देखें। इसको हम अब बंद कर देंगे एक साथ। इसी तरीके से हम आगे बना लेंगे। तो आगे हमें दो दो पफ बनाने हैं एक फंदे में। तो यहाँ पे हमने एक साइड का बना लिया है। अब इसके आगे हम बताएंगे।
तो हम चैन बनाना स्टार्ट करेंगे। पहले चैन बनाएंगे। तो हमने एक, दो, तीन, चार, तो यहाँ पे ये हमारा किनारे का है, तो यहाँ पे हम चार चैन ही लेंगे और फिर उसी वाले फंदे में से हम पफ बनाएंगे। तो पांच राउंड से क्रोशिया मिलेंगे। एक साथ इसको हम बंद कर देंगे इसे। फिर आगे हम चैन करेंगे तो चार ही चैन में रखना है यहाँ पे। फिर उसी में हमें पफ बनाना है उसी वाले फंदे में से, तो पांच राउंड से क्रोशिया मिलेंगे। इसको हम बंद कर देंगे एक साथ। अब इसके आगे हम चैन बनाएंगे। यहाँ पे हम चार नहीं, यहाँ पे हमें पांच चैन बनाना है। तो यहाँ पे हमने ये पांच चैन बनाया है और फिर इसी के अंदर हमें पांच राउंड से क्रोशिया में लेना है पफ बनाने के लिए। इसके बाद हम बंद कर देंगे इसको। अब इसके आगे हम जो फंदा हमारा दिख रहा है इसमें हमने दो पफ बनाए थे, अब इसके अंदर हमें दो दो पफ ऐसे बनाते हुए जाना है इस वाले फंदे में। तो यहाँ पे धागे को निकालना है इसे और क्रोशिया में रखेंगे हम पांच राउंड। अब इसको हम बंद कर देंगे। पांच चैन करेंगे हम, फिर इसके अंदर हम पफ बनाएंगे तो पांच राउंड ऐसे क्रोशिया मिलेंगे। तो हर फंदे में हम दो दो पफ ऐसे बनाते हुए जाएंगे। ऊपर की साइड में पांच चैन रखना है, बीच में दोनों पफ के बीच में हमें पांच चैन रखना है। इसको हम बंद कर देंगे इसे। तो इसी तरीके से पूरा हम बना लेंगे आगे हर फंदे में से। तो यहाँ पे हमने बना लिया है। ये हमारी फ्लावर वाली पट्टी बनेगी।
तो इसके आगे हमने धागे को कट कर लिया है। यहाँ पे हमने दूसरा धागा लिया है, जहाँ से हमने पांच चैन बनाया था वहीं से हमें स्टार्ट करना है। तो पहले हम धागे को बंद करेंगे। तो यहाँ पे।